हेलो साथियों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। शिक्षा शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है। शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिसका उपयोग हम दुनिया को बदलने में कर सकते हैं। ठीक है साथियों, आइए हम अपने कथन और तर्क के चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट प्रश्न पर चर्चा करते हैं। जैसे कि यहाँ लिखा गया है कथन, क्या डाक सेवा का भारत में निजीकरण कर दिया जाना चाहिए? क्या डाक सेवा को भारत में निजीकरण कर दिया जाना चाहिए? जैसे कि हमने इससे पहले क्लास में चर्चा किया हुआ था, इसका कोई ट्रिक नहीं होता है। इस प्र, इस प्रकार के प्रश्न को हम सॉल्व करने के लिए अपने रियल लाइफ को जोड़कर ही उत्तर को ढूंढते हैं। ठीक है साथियों, आइए, क्या डाक सेवा का भारत में निजीकरण कर दिया जाना चाहिए? हम अपने तर्क को देखेंगे और उस पर चर्चा करेंगे। हाँ, इससे भारत के नागरिकों का जीवन सरल हो जाएगा। अब हम इसे अपने रियल लाइफ से जोड़ेंगे। ठीक है, इसमें कहा गया है हाँ, इससे भारत के नागरिकों का जीवन सरल हो जाएगा। क्या यह हम यह कह सकते हैं कि डाक सेवा का भारत में निजीकरण करने से भारत के नागरिकों का जीवन सरल हो जाएगा? ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम निजीकरण को बढ़ावा दें डाक सेवा के लिए और भारत के नागरिकों का जीवन सरल हो जाए। तो इसीलिए हम इसे गलत मानेंगे, क्योंकि यह हमारे कथन के अनुरूप नहीं है और यह हमारे रियल लाइफ से भी मिलता जुलता नहीं है। ठीक है साथियों, अब हम अपने अगले तर्क की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि यह तर्क क्या कहता है। नहीं, निजीकरण सभी समस्याओं का हल नहीं है। इसमें लिखा गया है निजीकरण सभी समस्याओं का हल नहीं है। तो हाँ, यह सही है, क्योंकि भारत की जो समस्याएं हैं वह निजीकरण से ही सॉल्व नहीं हो सकता। यह बता रहा है कि निजीकरण सभी समस्याओं का हल नहीं है, क्योंकि यह सही है, निजीकरण से सभी समस्याएं हल नहीं की जा सकती। आइए हम दूसरा देखते हैं। निजी सेवाएं भी समान रूप से बुरी हैं। इसमें लिखा गया है निजी सेवाएं भी समान रूप से बुरी हैं। यह भी सही कह रहा है, क्योंकि हम पूर्ण रूप से यह नहीं कह सकते कि निजीकरण करने से डाक सेवाएं आसान ही हो जाएंगी, क्योंकि जब हमारी सरकारी सेवाएं अच्छे से कार्य नहीं कर रही हैं तो हम निजीकरण को कैसे मान सकते हैं कि यह सही ही होगी। इसलिए यह निजी सेवाएं भी समान रूप से बुरी हो सकती हैं। यह बता रहा है कि नहीं, हमें यह कह रहा है कि नहीं, निजीकरण सभी समस्याओं का हल नहीं है और निजी सेवाएं भी समान रूप से बुरी हो सकती हैं, तो हम इसे सत्य मानेंगे। और हमने कल आपको बताया था कि यहाँ चार विकल्प के रूप में होता है, जिसमें पहला अनुसरण कर रहा है, दूसरा अनुसरण कर रहा है और तीसरा अनुसरण, पहला और दूसरा दोनों अनुसरण कर रहे हैं या इनमें से कोई अनुसरण नहीं कर रहा है, यह लिखा होता है चार विकल्प के रूप में। तो हम इसमें जो विकल्प रहेगा कि केवल दो अनुसरण कर रहा है उसे ही हम सत्य मानेंगे, क्योंकि इसमें तर्क दो अनुसरण कर रहा है। ठीक है साथियों, अब हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि वह क्वेश्चन क्या कह रहा है और उसे हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। ठीक है साथियों, तो देखते हैं साथियों, क्या भारत के सभी सरकारी कार्यालयों में केवल सरकारी कर्मचारियों के बच्चों को ही सरकारी नौकरी देने का नियम लागू किया जाना चाहिए? जैसे कि हमारे कथन में यह लिखा गया है, क्या सरकारी कार्यालयों में जो कर्मचारी कार्य कर रहे हैं उन्हीं के बच्चों को सरकारी नौकरी दी जानी चाहिए? तो आइए हम अपने तर्क की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं कि इसके अनुसार हमारा कौन सा तर्क अनुसरण कर रहा है। ठीक है साथियों, तो हम देखते हैं, नहीं, इससे बहुत से योग्य व्यक्तियों को अवसर से विमुख होना पड़ेगा और आगे चलकर सरकार को हानि उठानी पड़ सकती है। ठीक है साथियों, इसमें यह लिखा गया है, नहीं, इससे बहुत से योग्य व्यक्ति को अवसर से विमुख होना पड़ेगा। ऐसा तो हम नहीं कह सकते हैं कि सभी सरकारी कर्मचारियों के बच्चों को ही सरकारी नौकरी देने का नियम लागू कर देना चाहिए, क्योंकि हमें उनकी योग्यता का विशेष ध्यान देना होता है। कोई भी सरक-, सरकारी कर्मचारी कितना योग्य है या योग्य नहीं है, जो नौकरी वह पाना चाहता है उसके काबिल है या नहीं है, इसको देखकर ही तभी सरकार हम लोगों से एग्ज़ाम लेती है, इंटरव्यू करवाती है और भी उनसे जो ज़रूरतें होती हैं उसे पूरी करवाता है, तब हमें जाके सरकारी नौकरी मिलती है।
ठीक है साथियों, अब हम अपने तर्क को पढ़ेंगे। नहीं, इससे बहुत से योग्य व्यक्ति को अवसर से विमुख होना पड़ेगा। यह सही कह रहा है कि जो योग्य व्यक्ति हैं, अगर यह नियम लागू हो जाएगा तो उन्हें अपने अवसर से विमुख होना पड़ेगा और आगे चलकर सरकार को हानि उठानी पड़ सकती है। सरकार को हानि इसलिए उठानी पड़ सकती है क्योंकि यदि व्यक्ति उस योग्य नहीं रहेगा और उसे सरकारी ऑफिस में बैठने का मौका मिल जाएगा, जब उसकी वह योग्यता ही नहीं रहेगी तो वह कार्य को अच्छे से नहीं कर पाएगा और उसे सरकार की हानि हो सकती है। इसीलिए हम इस कथन को, इस तर्क को सही मानेंगे, क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया है कि हम तर्क को अपने रियल लाइफ से जोड़ते हुए ही करेंगे। ठीक है साथियों, अब अपने दूसरे तर्क की ओर बढ़ेंगे। जैसा कि इसमें लिखा गया है, नहीं वह समानता के सिद्धांत के विरुद्ध है तथा क्या सरकार का अपने सभी नागरिकों के नागरिकों के प्रति दायित्व नहीं है। यह फिर से कह रहा है कि जो यह नियम लागू करने को कह रहा है वह समानता के सिद्धांत के विरुद्ध है, क्योंकि हमारे संविधान में लिखा गया है कि सभी नागरिकों का समान अधिकार होना चाहिए। तो यह इसकी चर्चा कर रहा है। नहीं मतलब नहीं का मतलब यह है कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, वह समानता के सिद्धांत के विरुद्ध है, मतलब कि यह नियम जो है समानता के सिद्धांत के विरुद्ध है। हाँ, यह सही है क्योंकि हमारी समानता के विरुद्ध है। यदि ऐसा किया जाएगा तो हमारे आम नागरिक इससे वंचित हो जाएंगे। और अब हम आगे बढ़ते हैं। तथा क्या सरकार का अपने सभी नागरिकों के प्रति दायित्व नहीं है? इसके कहने का अर्थ यह है कि सरकार के जो अन्य लोग हैं, जो अन्य जनता है सरकारी कर्मचारियों के अलावा, क्योंकि इसमें कहा गया है कि सरकारी कर्मचारियों के बच्चे को सरकारी नौकरी दिया जाना चाहिए, तो वही यह कह रहा है कि सरकार का दायित्व अपने सभी नागरिकों के प्रति नहीं है। तो यह भी हम सही मानेंगे क्योंकि सरकार का दायित्व सभी नागरिकों के प्रति है। ठीक है साथियों, अब हम विकल्प में देखेंगे कि जहाँ पर केवल फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण कर रहे हैं, इसे हम सत्य मानेंगे। जहाँ भी यह विकल्प मिलेगा केवल एक और दो दोनों अनुसरण कर रहे हैं, उसे ही हम सत्य मानेंगे। ठीक है साथियों, अब हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। जिन साथियों को इन प्रश्नों को नोट करना हो वह वीडियो पोस्ट करके प्रश्न को नोट डाउन कर सकते हैं।
कथन और तर्क पे जितना हम प्रैक्टिस करेंगे, जितने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, उतना ही यह पाठ हमें मजबूती देगा। अब हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि वह प्रश्न क्या कहता है। साथियों, अब हम अपने अगले कथन की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि यह कथन क्या कह रहा है। इसमें लिखा गया है, क्या पंद्रह वर्षों से अधिक प्रयोग हुए वाहनों का भारत के बड़े शहरों में प्रतिबंधित कर देना चाहिए? इस कथन में कह रहा है कि पंद्रह वर्षों से अधिक, जो हमारे पंद्रह वर्ष से अधिक वाहन हो गए हैं, जिनका हमें लिए हुए पंद्रह वर्ष से अधिक हो गया है, उसको बड़े शहरों में प्रतिबंधित कर देना चाहिए। इसके कहने का अर्थ यह है कि यदि कोई हमारी पंद्रह साल पुरानी गाड़ी है तो उसे पंद्रह, यदि वह पंद्रह वर्ष पुरानी गाड़ी है तो उसे बड़े शहरों में प्रतिबंधित कर दिया जाना चाहिए। ठीक है साथियों, अब हम अपने तर्क की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि यह कौन सा तर्क हमारे कथन के अनुरूप अनुसरण कर रहा है। ठीक है साथियों, यहाँ लिखा गया है, हाँ, वह बड़े शहरों में प्रदूषण को घटाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम हो सकता है। यह हमारा पॉजिटिव की ओर संकेत कर रहा है कि वह बड़े शहरों में प्रदूषण का, प्रदूषण को घटाने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम हो सकता है। इसे हम सत्य मानेंगे, क्योंकि यदि जो गाड़ी पंद्रह साल पुरानी हो गई है उसे हम बड़े शहरों में बंद कर देंगे, क्योंकि जितनी गाड़ियाँ पुरानी होती जाती हैं वह उतना ही प्रदूषण करती हैं। तो इसके कहने का तात्पर्य यह सही है, क्योंकि यदि हम पंद्रह साल पुरानी गाड़ियों को प्रबंधित कर देंगे तो वह बड़े शहरों में प्रदूषण कम करेंगी, क्योंकि जब पुरानी गाड़ियाँ शहरों में चलेंगी नहीं तो प्रदूषण उतना ज़्यादा नहीं होगा, जो प्रदूषण हुआ है वह धीरे-धीरे घटने लगेगा। ठीक है साथियों, अब हम अपने दूसरे तर्क की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि दूसरा तर्क क्या कहता है। नहीं, इन वाहनों के स्वामी स्वयं को भारत के अन्य शहरों या भागों में स्थापित करने के साथ ही उचित नौकरी को प्राप्त करने में कठिनाइयों का सामना करेंगे। इस तर्क कहने का यह तात्पर्य है कि यदि हम ऐसा करेंगे, पंद्रह साल की गाड़ियों पर प्रतिबंध लगा देंगे किसी बड़े शहर में, उन गाड़ियों के स्वामी, उन गाड़ियों के स्वामी जो हैं वो भारत के अन्य शहरों, मतलब जिस शहर में प्रतिबंधित किया गया है उस शहर छो-, उस शहर को छोड़कर या उस भाग को छोड़कर किसी अन्य किसी अन्य शहर या भाग पर चले जाएंगे जहां उन्हें नौकरी प्राप्त करने में कठिनाइयों का सामना करेंगे। ठीक है साथियों, इसमें यह कहा गया है यदि हम ऐसा करेंगे तो वहाँ के जो निवासी हैं वो अपने स्थान को छोड़कर किसी अन्य भाग में चले जाएंगे, तो यह कथन गलत होगा, यह तर्क गलत होगा, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता। यदि हम ऐसा करते हैं, जैसे दिल्ली में देखते हैं हम लोग बहुत से वाहनों पर प्रतिबंध लगाया गया है, तो ऐसा नहीं है कि वहाँ के जो वाहन स्वामी हैं वो दिल्ली छोड़ के कहीं और चले जा रहे हैं। तो इसके कहने का तात्पर्य यह गलत होगा, इसे हम गलत मानेंगे और इस तर्क को हम ठोस तर्क को मानेंगे। ठीक है साथियों, अब हम अपने विकल्प की ओर बढ़ेंगे और जहाँ पर लिखा होगा विकल्प नंबर दो, विकल्प नंबर दो अनुसरण कर रहा, सॉरी विकल्प नंबर एक, विकल्प नंबर एक अनुसरण कर रहा है, उसे हम सत्य मानेंगे और अपने क्वेश्चन को करके आगे बढ़ेंगे। ठीक है साथियों, अब हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि वह प्रश्न किस रूप से क्या कह रहा है। साथियों, अब हम अपने अगले कथन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। क्या शिक्षित बेरोजगार नवयुवक को सरकार द्वारा बेरोजगारी भत्ता दिया जाना चाहिए? इस कथन में यह कह रहा है जो नवयुवक शिक्षित और बेरोजगार हैं उन्हें भत्ता दिया जाना चाहिए। अब हम अपने तर्क की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा तर्क क्या कह रहा है। नहीं, मतलब कि यह जो लिखा गया है उसके रूप में लिखा गया है नहीं, वह अपनी आजीविका कमाने के लिए कुछ करने की उनकी इच्छा को क्षीण करेगा। इसमें यह लिखा गया है कि यदि हम भत्ता देंगे, हम अपने फिर रियल लाइफ से जोड़ते हुए यह सोचेंगे कि यदि इस तर्क में यह लिखा गया है यदि उन्हें भत्ता दिया जाएगा तो वो जो अपने आजीविका को चलाने के लिए काम करते हैं वह इनकी जो इच्छा है उसका क्षीण करेगा। अब आप ही बताइए कि हमें सरकार कितना भत्ता देगी जिससे हमारी आजीविका चल सके या हमारे घर का खर्च चल सके। इतना तो भत्ता सरकार हमें देती नहीं है, तो यह इसलिए गलत माना जाएगा क्योंकि इसमें यह लिखा गया है कि ऐसा करने से जो उनकी आजीविका कमाने की कुछ इच्छा है वह क्षीण होगी। ऐसा तो है नहीं उनका हज़ार पाँच सौ या दो हज़ार में पूरे घर का खर्च चल जाएगा, ऐसा तो आज के ज़माने में है नहीं, इसलिए हम इसे गलत मानेंगे। अब हम अपने दूसरे तर्क की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा दूसरा तर्क क्या कह रहा है।
तो यहाँ लिखा गया है साथियों, हाँ वह या तो रोजगार पाने के लिए या कोई स्वरोजगार कार्य जल्दी से शुरू करने के लिए उन्हें कुछ वित्तीय मदद उपलब्ध करेगा। जैसे कि इस तर्क का यह तात्पर्य है कि जो व्यक्ति इसका लाभ पाएगा वह अपने रोजगार को जल्दी से ढूंढने में या फिर खुद का रोजगार करने में जल्दी से शुरू कर सकता है। जैसे कि हम किसी व्यक्ति को कुछ थोड़े थोड़े पैसे दें तो वह अपना रोजगार ढूंढ भी सकता है या स्वरोजगार करने के लिए उसे वित्तीय मदद उपलब्ध कराएगा। जो सरकार से भत्ता इन्हें मिलेगा वह स्वराज स्वरोजगार कराने में उनकी मदद करेगा। ठीक है साथियों, इसे हम सत्य मानेंगे क्योंकि यह कह रहा है हाँ वह या तो रोजगार पाने के लिए या कोई स्वरोजगार कार्य जल्दी से शुरू करने के लिए उन्हें कुछ वित्तीय मदद करेगा। जब हमें शिक्षित और बेरोजगार को कुछ भत्ता देंगे तो उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उन पैसों का अपने स्वरोजगार में यूज कर कर लेते हैं। तो वही यह तर्क भी कह रहा है कि स्वरोजगार कार्य जल्दी से शुरू करने में उन्हें वित्तीय मदद उपलब्ध करेगा। ठीक है साथियों, अब हम अपने उत्तर की ओर बढ़ेंगे। तो जो विकल्प हमें यह लिखा हुआ मिलेगा कि केवल तर्क दो अनुसरण कर रहा है, उसे ही हम सत्य मानेंगे। ठीक है साथियों, अब हम अपने क्लास को ख़त्म करते हैं। और इसके पहले भी मैंने कुछ वीडियो अपलोड किया हुआ है, जैसे कि कथन निष्कर्ष, कथन पूर्ण धारणाएँ, कथन और तर्क पर भी इसके पहले एक वीडियो पड़ी हुई है, जिस जो आइकॉन बटन में दिया होगा, जिस पर आप क्लिक कर कर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। और यदि वीडियो आपको पसंद हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसे अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर करिए। ठीक है साथियों, धन्यवाद।